राजस्थान से है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने आज सरदारपुरा यानी कि जोधपुर विधानसभा सीट से 7वीं दफा अपना नामांकन पत्र दाखिल किया है। करीब 46 साल से संसदीय राजनीति में सक्रिय अशोक गहलोत हर चुनाव की तरह आज भी बड़े ही सादगी से नॉमिनेशन फाइल करने पहुंचे। पत्नी और बेटे समेत चार लोगों के साथ उन्होंने अपना नामांकन पत्र दाखिल किया। बता दें कि साल 1977 में इसी सीट से उन्होंने पहला चुनाव लड़ा था, लेकिन वे करीब 4000 वोटों के अंतर से हारे थे। ऐसा दावा भी किया जाता है कि उन्होंने अपनी मोटरसाइकिल बेचकर पहली दफ़ा इलेक्शन में नॉमिनेशन किया था। वहीं हर बार की तरह आज भी वे सबसे पहले अपनी बड़ी बहन विमला देवी से आशीर्वाद लेने पहुंचे और बता दें कि बहन से आशीर्वाद लेने के बाद उन्होंने सरदारपुरा रिटर्निंग अधिकारी के पास कार्यालय पहुंचे, जहां पर उन्होंने तकरीबन ग्यारह बजकर पचास मिनट पर अपना नामांकन पत्र दाखिल किया। इस दौरान गहलोत के भांजे जसवंत सिंह और राजस्थान पशुधन विकास बोर्ड के अध्यक्ष राजेंद्र सोलंकी भी उनके साथ में मौजूद रहे। गहलोत ने नामांकन से पहले रैली नहीं निकाली। हालांकि उनके समर्थन में आज कांग्रेस ने बड़ी सभा की है।